Hello everyone, welcome to today's tutorial. आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत अच्छे एनिमेशन की जो powerpoint में बहुत आसानी से किया जा सकता है और इसका नाम है पार्टिकल इफ़ेक्ट। ये एक्चुअली टेक्स्ट पे और इमेज पे दोनों पे लागू होता है, तो हम दोनों तरह के एग्जाम्पल देखेंगे। बट इस इफ़ेक्ट को थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए एक छोटी सी ट्रिक है जो मैं आज डिस्कस करने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम टेक्स्ट लेते हैं। तो टेक्स्ट और बैकग्राउंड या फिर इमेज और बैकग्राउंड, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी आप स्लाइड ट्रांजिशंस की बात करेंगे। तो यानी कि मैं हिंट ऑलरेडी दे चुकी हूँ, ये जो इफ़ेक्ट है ये आपके टेक्स्ट पे या इमेज पे नहीं लगता है, ये पूरी स्लाइड पे लगता है। सो, पहला एग्जाम्पल हमने लिया जिसमें हमने पार्टिकल वर्ड लिखा है और उसका बैकग्राउंड वाइट है। उसके बाद हम दूसरी स्लाइड लेंगे जिस पे हमने finally chamka लिखा है और इसका बैकग्राउंड हम लोग चेंज करेंगे। तो let's have black and white combination. तो इसके लिए आप डिज़ाइन में जाएं, आपकी स्लाइड सिलेक्टेड है, डिज़ाइन में जाएं, फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाएं। अब ब्लैक लेना है तो सॉलिड कलर में हम लोग वाइट की जगह पे ब्लैक सिलेक्ट करेंगे तो आपकी स्लाइड ब्लैक हो जाएगी। अब ऑब्वियसली जो हमारा टेक्स्ट है वो नहीं दिखेगा तो उसको किसी और कलर का करना पड़ेगा। तो हम फर्स्ट एंड सेकंड स्लाइड्स को एक दूसरे का बिल्कुल अपोजिट बना रहे हैं। एक में ब्लैक से लिखा है वाइट बैकग्राउंड में, एक में वाइट से लिखा है ब्लैक बैकग्राउंड में। अब हम किसी और कलर को ले सकते हैं, तो यहाँ पे आ, मैंने एक और कलर लिया है जो कि रेड है। और इस बार हम लोग सॉलिड बैकग्राउंड नहीं रखेंगे, हम ग्रेडियंट फिल में जाएंगे और हम यहाँ से दो स्टॉप हटा रहे हैं और पर्पल बैकग्राउंड ले रहे हैं। यहाँ पे पर्पल का ग्रेडियंट बनेगा। अब इसमें जो एक्स्ट्रा चीज़ें यूज़ हो रही हैं उन सबके ट्यूटोरियल्स एक्चुअली अपलोडेड हैं, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। बाकी स्क्रीन पे अगर आप माउस को फॉलो करेंगे तो भी बात बन जाएगी। चौथा एग्जाम्पल जो है हमारा, उसमें हमने हमारी इमेज ली है लोगों की, यहाँ पे कुछ और भी इमेज हो सकती है, और बैकग्राउंड हमने किया है ब्लैक। अब मुझे इस इमेज का बैकग्राउंड हटाना है ताकि वो हमारे स्लाइड बैकग्राउंड के साथ मर्ज हो जाए, तो वाइट को मैंने ट्रांसपेरेंट कलर सेट कर दिया और मेरा यहाँ पे काम बन गया। अब आती है एनिमेशन की बारी। तो पार्टिकल इफेक्ट एक्चुअली एनिमेशन में नहीं है, उसके बगल में जो ट्रांजिशन है, जो वॉर्टेक्स है, उससे हमें ये पार्टिकल इफेक्ट मिलता है। ठीक है, अभी एक प्रीव्यू हो गया है, वापस से करते हैं। आप स्लाइड को सिलेक्ट करें, ट्रांजिशन में जाएं और यहाँ पे वोर्टेक्स सिलेक्ट करें और आपको स्लाइड में एक पार्टिकल इफेक्ट दिखेगा। पहले बहुत सारे पार्टिकल्स दिखेंगे और फिर आपका टेक्स्ट या इमेज जो है वो आते हुए दिखेगा। वापस से देखिए, अब पिछले स्लाइड का finally chamka गया और इस स्लाइड का ठीक है यहाँ पे आ गया। इसमें जब आप लगाएंगे, यहाँ पे तो इमेज है राइट, तो ठीक है जाते हुए दिखेगा और हमारा इमेज आते हुए दिखेगा। अब यहाँ पे मैं बहुत एम्फसाइज़ कर रही हूँ कि जाते हुए और आते हुए इसकी बहुत ज़्यादा रेलेवेंस है। जो आपको अभी समझेगी। जैसे आपकी इस स्लाइड के ऊपर तो कोई स्लाइड है नहीं, ये तो फर्स्ट स्लाइड है। आप इस पे जब वोर्टेक्स लगाएंगे तो ब्लैक एक्चुअली गया है जो नहीं दिखता है और हमारा रेड आया था। यहाँ पे भी हमारा कोई एग्जिट इफेक्ट नहीं दिखेगा, इससे ऊपर कोई स्लाइड नहीं है तो बाय डिफ़ॉल्ट वो ब्लैक है और आपको आते हुए दिखेगी। अब मैंने थोड़ा सा ऑर्डर चेंज किया, आप देखिए इमेज जाएगी और हमारा टेक्स्ट आएगा। अब इस चीज़ का आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि स्लाइड transition है, राइट, तो जो भी पिछली स्लाइड है उस पर और जो अभी की स्लाइड है दोनों पे ये इफेक्ट लगेगा। तो इसका बेस्ट इफेक्ट पाने के लिए आपकी जो इमेज या टेक्स्ट है जिस कलर की है या उसमें जो सबसे ज़्यादा कलर है, आप उस स्लाइड का बैकग्राउंड बनाइए। यानी कि मैंने लोगों से जस्ट ऊपर एक ब्लैंक स्लाइड बनाई जिसका बैकग्राउंड रेड है। अब मैंने वोर्टेक्स लगाया तो आप देखिए रेड कलर्स के पार्टिकल जाएंगे और लोगो आएगा, ठीक है। तो ये एक पेयर है, आप इनको जब साथ में प्ले करेंगे तो वो बहुत अच्छा लगता है। जैसे finally chamka वाइट से लिखा हुआ है तो अब देखिए वाइट जाते हुए दिखेगा क्योंकि पिछले स्लाइड का बैकग्राउंड वाइट है और वाइट में फिर टेक्स्ट आते हुए दिखेगा। अब इसी चीज़ को मुझे और एक्सटेंड करना है तो मैं क्या कर सकती हूँ, जैसे यहाँ पे ठीक है लिखा हुआ है और वो रेड कलर में लिखा हुआ है, बट उसके जस्ट ऊपर मेरा ब्लैक कलर का बैकग्राउंड है, ठीक है। तो इसको कंपनसेट करने के लिए मैं रेड कलर की ही स्लाइड यहाँ पे ऐड करूँगी और उस स्लाइड को मैं यूज़ करूँगी transition में। तो मेरा रेड कलर का transition होगा, जाते हुए दिखेगा और रेड कलर में ठीक है लिख के आते हुए दिखेगा। ग्रेडियंट के साथ ये इतना अच्छा नहीं लग रहा है, मैं पहली बार ग्रेडियंट के साथ कर रही हूँ, मुझे नहीं लगता मैं आगे कभी करूँगी। बट जब आपका एक सिंगल या मोनो कलर का सॉलिड फिल है तब ये बहुत अच्छा दिखता है, ठीक है। तो I think concept काफ़ी सिंपल है। पिछले स्लाइड का आप बैकग्राउंड वो रखिए जो अगले स्लाइड का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला कलर है, चाहे वो फ़ोटो हो चाहे वो टेक्स्ट हो। तो यहाँ पे ये है हमारी लास्ट thank you slide और इसको भी हमने transition दिया। तो आप जानते हैं पिछले स्लाइड जाएगी और नेक्स्ट स्लाइड आएगी। तो ये रहा हमारा स्लाइड शो और I hope आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कर पाएंगे। ये उनमें से एक इफ़ेक्ट है जिसमें मेहनत कम लगती है बट दिखता बहुत अच्छा है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, keep exploring PowerPoint presentation and thank you so much.